आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, दिया गया प्रश्न है, दिया है vector A plus vector B plus vector C equal to zero. तीनों में से दो सदिश परिमाण में कैसे है, समान है, तथा तीसरे सदिश का परिमाण जो है वो पहले दो समान परिमाण वाले सदिशों में से किसी एक का करनी दो गुना है। तो सदिशों के मध्य का कोण क्या होगा, विकल्प हमारे पास में दिए गए हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कहाँ की दोस्तों, vector A plus vector B plus vector C का मान अगर ज़ीरो है, इसका मतलब ये है कि अवश्य ही यहाँ पर हमारे पास में जो सदिश है, ठीक है, वो किसका निरूपण कर रहे होगे, यहाँ पर दोस्तों एक त्रिभुज का निरूपण कर रहे होंगे। मतलब जब भी कभी हमारे सदिशों का योग क्या होता है, ज़ीरो के बराबर आता है, तब वो क्या करते हैं, बहुभुजों का निर्माण करते हैं। चूंकि यहाँ पे तीन सदिश है, मतलब क्या हो रहा होगा, यहाँ पे एक त्रिभुज का निर्माण कर रहे होंगे, ठीक है। तो मान लेते हैं कि हमारे पास में ये सदिश बी है, ठीक है, और ये इसके आगे जो है एक सदिश क्या है, ए है। तो मतलब ये सदिश ए मान लेते हैं और ये सदिश हम लोग क्या मान लेते हैं, बी मान लेते हैं। और इसी के कारण अब यहाँ पर एक परिणामी सदिश को मान लेते हैं, हमारे पास में कौन सा है, सी है। और इस परिणामी सदिश के कारण हमारे पास में यहाँ पे वैल्यू जो आ रही है वो कितनी मिल रही है हमको, ज़ीरो मिल रही है। तो ये वेक्टर सी हो गया, वही वेक्टर ए हो गया, ठीक है, और ये जो है वो वेक्टर बी हो गया। तो अब यहाँ पर आप देखिए कि हमारे पास में क्या बोला है, वेक्टर ए और वेक्टर बी, मतलब मान लेते हैं कि दो हमारे पास में सदिश है जो परिमाण में बराबर है, मतलब वेक्टर ए का मॉड बराबर इसे मान लेते हैं वेक्टर बी का मॉड। तो क्या होगा अब हमारे पास में कि चूंकि यहाँ पर क्या बोला है, यहाँ पर ये बोला है कि दो समान परिमाण वाले सदिशों में से किसी एक के करनी दो गुना है, कौन सा, तीसरे सदिश का परिणाम। तो अगर मान लेता है कि हमारे पास में सी जो है तीसरा सदिश है, ठीक है, तो उसका परिमाण किसके बराबर है, दो। कोई भी वेक्टर का परिमाण तो मान लेते हैं कि वो वेक्टर ए का परिमाण है, तो परिमाण को आप सी इक्वल टू क्या लिख सकते हैं, आप करनी दो ए के बराबर लिख सकते हैं, ठीक है, दो करनी ए के बराबर लिख सकते हैं ना। तो यहाँ से इसको समीकरण क्रमांक एक नाम दे दीजिए। अब बात करते हैं यहाँ पर दोस्तों कि अगर हमारे पास में vector A plus vector B, ठीक है, के कारण हमारे पास में तीसरा सदिश है जो परिणामी जिसका हमको क्या निकालना है, ठीक है। तो अगर आपके पास में वेक्टर सी परिणामी मान लेते हैं, तो वेक्टर सी अगर परिणामी है तो इस स्थिति में क्या हो जाएगा, वेक्टर सी का परिमाण आपको किस प्रकार से मिलेगा, वो मिलेगा ए का स्क्वायर प्लस बी का square plus two A B cos theta, है ना। तो यहाँ से आप क्या करेंगे, यहाँ पर आपके पास में ए और बी आपस में बराबर है, तो टू ए का स्क्वायर प्लस क्या हो जाएगा, टू ए का स्क्वायर इंटू में क्या हो जाएगा, कॉस थीटा, और ये चल क्या रहा है करनी में, है ना। तो यहाँ से अब आपके पास में क्या करेंगे, आप टू ए का स्क्वायर बाहर निकालेंगे तो आपके पास में करनी में दो ए इंटू में क्या बच जाएगा, ये बच जाएगा रूट वन प्लस कॉस थीटा, है ना? तो चूँकि सी का परिमाण कितना दिया गया है, दो करनी है हमने मान लिया, ठीक है, किसी एक सदिश का परिमाण। तो यहाँ से आप पाएँगे कि ये कैंसिल हो गया आपस में, तो आपके पास में वन प्लस कॉस थीटा एक के बराबर आ गया है ना। तो वन प्लस कॉस थीटा किसके बराबर आ गया आपके पास में, ये आपके पास में एक के बराबर आ गया। दोनों पक्षों का वर्ग कर दीजिए तो वन प्लस क्या मिल जाएगा आपको, कॉस थीटा बराबर इसे एक मिल जाएगा, और फिर यहाँ पर कॉस थीटा का मान कितना हो जाएगा, जीरो। तो आपके पास में थीटा बराबर से कितना हो गया, पाई बाई टू या नाइन्टी डिग्री। कहने का मतलब ये है कि सदिश ए और बी के बीच का परिमाण जो है, मतलब सदिश ए और बी के बीच का जो कोण है वो अवश्य ही कितना है, नब्बे डिग्री का है, और इसके कारण सदिश ए तथा बी परस्पर आपस में लंबवत है, और इसका परिमाण किससे दर्शाया जा रहा है, सी से दर्शाया जा रहा है। कहने का मतलब ये है कि वेक्टर ए और वेक्टर बी के बीच का कोण कितना है, 90 डिग्री है, ठीक है। तो हमको ये दो वेक्टर के बीच में पता चल गया है। अब वेक्टर ए वेक्टर सी, ठीक है, तथा वेक्टर सी और बी के बीच का कोण निकालते हैं। तो अब सिंपल सा है आपके पास में, अब आपको किसके बीच में, वेक्टर ए और बी के बीच का कोण पता चल गया है ना। तो अब क्या करेंगे आप, अब सिंपल सा है कि आपके पास में ये क्या है, वेक्टर ए मतलब वेक्टर बी सदिश है, ठीक है, और यहाँ पे ये आपका लंबवत कौन सा वेक्टर हो गया, ये सदिश आपका जो है ये वेक्टर ए है जो कैसा है, लंबवत है। तो परिणामी किसे दर्शाया जा रहा है, सी से। तो अब क्या करना है आपको, सबको थोड़ा आगे की ओर बढ़ा दीजिए, ठीक है। तो यहाँ से आपके पास में क्या हो जाएगा, अगर ये नब्बे अंश है, कौन सा वेक्टर बी और वेक्टर ए के बीच का कोण, तो ये पैंतालीस पैंतालीस अंश हो जाएंगे दोनों कोण, है ना। तो ये हमारे पास में क्या है, वेक्टर सी, तो वेक्टर सी और वेक्टर ए के बीच का जो कोण हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा दोस्तों, ये वाले सदिश को आप आगे की ओर बढ़ा दीजिए और ये सदिश को आप थोड़ा सा पीछे की, मतलब ये सदिश को आप देखें तो आपके पास में जो ये कोण रहेगा वही क्या रहेगा, आपके सी और ए के बीच का कोण जो 135 अंश के बराबर आएगा। आप देखिए ये क्या होगा, 180 अंश में से 45 घटा दीजिए 135, और सेम यहाँ पर भी क्या हो जाएगा आपके पास में जो कोण है वो किसके बराबर आ जाएगा, 135 अंश के बराबर आ जाएगा। तो हम कहेंगे दोस्तों कि यहाँ पर एक कोण नब्बे अंश और दूसरा जो कोण है बाकी 135 अंश 135 अंश बढ़ रहे हैं, मतलब विकल्प क्रमांक चार जो है वही हमारे प्रश्न का कैसा है, सही उत्तर हो जाएगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।